गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स आज हम जो वर्कशीट करने वाले हैं, वह worksheet नंबर सिक्स जो कि शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपका जो आज का जो विषय रहेगा वह विज्ञान, जो कि कक्षा सेवन्थ के, एट्थ के विद्यार्थियों के लिए है। बच्चों, वर्कशीट को स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे अपना नाम और यहाँ पे अपने कक्षा अध्यापक का नाम ज़रूर लिख दें। तो बच्चों, आज का जो हमारा विषय रहेगा वर्कशीट का, वह सूक्ष्म जीव। हमने पिछली वर्कशीट में भी सूक्ष्म जीव के बारे में कुछ पढ़ा था, तो उन्हीं जानकारियों को हम आगे बढ़ाते हुए यह वर्कशीट सोल्व करेंगे। तो बच्चों, हम पढ़ते हैं यहाँ से। हम जानते हैं हम जानते हैं कि सूक्ष्म जीव एक कोशिकीय हो सकते हैं, जैसे कि जीवाणु, कुछ शैवाल एवं प्रोटोजोआ। बच्चों, एक कोशिकीय जीव वो होते हैं जो एक ही प्रकार की कोशिका से बने होते हैं, और बहुकोशिकीय जीव वो होते हैं जो एक से ज़्यादा प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। तो आपको नोट करना है कि जो कौन कौन से जो एक कोशिकीय जीव हैं, जैसे कि जीवाणु, शैवाल और प्रो प्रोटोजोआ। और बहुकोशिकीय जीव कौन, सूक्ष्म जीव कौन से हैं? शैवाल एवं कवक। अब हम पढ़ते हैं कि सूक्ष्म जीव कहाँ रहते हैं। तो सूक्ष्म जीव बच्चों कहाँ रहते हैं? ये सभी प्रकार के वातावरण में जीवित रह सकते हैं, जिसमें बर्फीली ठंडी जलवायु से लेकर गर्म झरनों और रेगिस्तान से लेकर दलदली भूमि तक शामिल है। ये मनुष्यों सहित जानवरों के शरीर के अंदर भी पाए जाते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव अन्य जीवों पर आश्रित होते हैं, जबकि अन्य स्वतंत्र रूप से मौजूद होते हैं। अमीबा जैसे सूक्ष्म जीव अकेले रह सकते हैं, जबकि कवक और बैक्टीरिया समूह में रहते हैं। तो बच्चों, आपको इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद में क्या समझ में आया कि जो बैक, जो हमारे सूक्ष्म जीव होते हैं वो हर एरिया में देखने को मिलते हैं, चाहे वो हमारा कैसा हो, ठंडा मौसम हो या गर्म मौसम हो या वो दलदली भूमि, जिस हर प्रकार की हमें इन्वायरमेंट में यानी हमारी जो मिट्टी होती है उसमें देखने को मिलते हैं। ये जो बैक्टीरिया होते हैं, सूक्ष्म जीव जो होते हैं, वो जानवरों के शरीर के अंदर भी पाए जाते हैं और मनुष्य के शरीर में भी हमें देखने को मिलते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव जो होते हैं वो क्या होते हैं बच्चों, अकेले ही रह सकते हैं, यानी अकेले रह सकते हैं। और कुछ क्या होते हैं, कुछ सूक्ष्म जीव जैसे समूह में रहते हैं, जैसे कवक और बैक्टीरिया। ये क्या होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, समूह में रहते हैं। और अमीबा जैसा जो सूक्ष्म जीव होता है वो क्या होता है, अकेला रह सकता है। तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि गर्म झरनों में भी हमें क्या देखने को मिलते हैं, सूक्ष्म जीव, रेगिस्तान में भी, बर्फीली जलवायु में भी और मिट्टी में भी क्या देखने को मिलता है, हमें सूक्ष्म जीव देखने को मिलते हैं। इसका अर्थ है कि सूक्ष्म जीव पृथ्वी पर हमारे चारों ओर हर जगह पाए जाते हैं। तो यही मतलब है कि हमारे चारों ओर क्या है, सूक्ष्म जीव मौजूद हैं।
सूक्ष्म जीवों का उपयोग विभिन्न कार्यों के लिए किया जाता है। इनका उपयोग दही, ब्रेड, अल्कोहल और केक बनाने में किया जाता है। इनका उपयोग पर्यावरण की सफाई में भी किया जाता है, जैसे वे जैविक कचरे, सब्जियों के छिलके, जानवरों के अवशेष, मल आदि को विघटित करते हैं, पृथ्वी के, पृथ्वी को स्वस्थ रखते हैं। तो बच्चों, इनका उपयोग आपको पता होना चाहिए कि इनका दही, अल्कोहल और ब्रेड बनाने में किया जाता है। सफाई में भी देखो, जैसे बच्चों सफाई में भी कैसे करते हैं, पर्यावरण की सफाई कैसे करते हैं। जैसे हमारे सपोज करो आप कोई पशु मर जाता है और वो क्या हो जाता है, वो सड़, उसको सड़ाने और गलाने में किसका किसका अहम रोल होता है, सूक्ष्म जीवों का होता है बच्चों। किसका होता है, सूक्ष्म जीवों का। अगर ऐसा नहीं होगा तो वो पशु क्या होगा, वहीं पे पड़ा रहेगा और बदबू करता रहेगा, बदबू देता रहेगा। तो इस प्रकार से ये सूक्ष्म जीव उसको क्या कर देते हैं, विघटित करके मिट्टी में मिला देते हैं। तो इस प्रकार से जो भी कोई पदार्थ होता है, अवशिष्ट पदार्थ, उसको गला, गलाने व सड़ाने में किसका अहम रोल होता है, सूक्ष्म जीवों का। तो बच्चों आपको पता होना चाहिए। तो इस प्रकार से पर्यावरण की सफाई में अहम रोल निभाते हैं। कुछ बैक्टीरिया और कवक का उपयोग दवाओं को बनाने में किया जाता है, जैसे पेनिसिलिन जो है ना बच्चों, वो एक क्या है, एंटीबायोटिक क्या है, मेडिसिन है। जैसे कि टाइफाइड से लेकर के हम जो हमारी जो बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियाँ जो होती हैं, उन, उनका, उनके लिए जो हम दवाइयाँ बन, बनाते हैं वो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से ही बनाते हैं। कृषि में इनका उपयोग नाइट्रोजन स्थिरीकरण करके मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए किया जाता है। बच्चों कुछ दलहन वाले जैसे प्लांट होते हैं, उनकी जड़ों में क्या होते हैं, कुछ बैक्टीरिया होते हैं, जैसे कि राइजोबियम। ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, जो पर्यावरण से जो नाइट्रोजन होती है उसको उसके अन्य रूप में बदल करके मिट्टी में इकट्ठा कर देता है और इस प्रकार से मिट्टी के अंदर नाइट्रोजन की क्षमता, नाइट्रोजन की प्रचुरता को बढ़ाता है। तो इस प्रकार से ये सहायता करते हैं। और इसके अलावा बेकरी बनाने में, दवाइयाँ बनाने में, नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सूक्ष्म जीवों का क्या होता है, अहम रोल होता है। तो इस इन्हीं जानकारी को पढ़ करके हमें क्या करना है बच्चों, यहाँ पे कुछ प्रश्नों का जवाब देना है। एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीवों के उदाहरण दीजिए। तो आप बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं कि एक कोशिकीय जीव कौन से हैं, जीवाणु, कुछ शैवाल, प्रोटोजोआ, और बहुकोशिकीय शैवाल व कवक। तो आपको इनमें उदाहरण लिखने हैं, ये वाला यहाँ से करना है। सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं? सूक्ष्म जीव बच्चों हमें कहाँ मिलते हैं? गर्म झरनों में, रेगिस्तान में, बर्फीली जलवायु में, मिट्टी में इत्यादि में देखने को मिलते हैं। थर्ड क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, हमारे दैनिक जीवन में सूक्ष्म जीवों के तीन उपयोग, तीन उपयोगों के उदाहरण दीजिए। तो इस, इसके उपयोग देखो बच्चों कहाँ पे देखने को मिलते हैं। सूक्ष्म जीवों का उपयोग विभिन्न कार्यों के लिए किया जाता है, जैसे दही, ब्रेड, अल्कोहल और केक बनाने में इसका उपयोग कर सकते हैं, तो ये लिख सकते हैं हम। दूसरा, इसका उपयोग पर्यावरण की सफाई में भी किया जाता है, जैसे वे जैविक कचरे, छिलके, जानवरों के अवशेष, मल को विघटित कर देते हैं और पृथ्वी को स्वस्थ रखते हैं। तो दूसरा उपयोग ये, तीसरा उपयोग ये लिख सकते हैं। अगला भी हम ये लिख सकते हैं, कुछ बैक्टीरिया और कवक का उपयोग दवाओं को बनाने के लिए किया जाता है। दवाइयाँ भी इन्हीं से बनती हैं बच्चों। तो इस प्रकार से आप इनका उपयोग दैनिक जीवन में उपयोग लिख सकते हैं। तो आशा करता हूँ बच्चों आपको यह वर्कशीट समझ में आई होगी। हम आपके लिए इसी प्रकार से वर्कशीट का सॉल्यूशन लेके आते रहेंगे। तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।